हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं GNM nursing course के बारे में। अगर आप एक ऐसे स्टूडेंट हैं जो GNM nursing कर रहे हैं या फिर आने वाले समय में करना चाहते हैं, यानी कि 2021 में एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर 2022 में एडमिशन लेना चाहते हैं, तो आज के इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट इस वीडियो के माध्यम से हम आप सभी तक शेयर करने वाले हैं। उससे पहले आप सभी को बता दें कि 270 डेज पहले हमने एक वीडियो अपलोड की थी GNM nursing course के बारे में। GNM nursing course क्या होता है, इसके लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, यानी क्या क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, ठीक है, एडमिशन कैसे मिलता है, फीस कितनी होती है, सैलरी कितनी मिलती है, इन सभी चीज़ों के बारे में हमने बताया था, ठीक है। इस वीडियो के व्यूज़ की बात करें तो इस वीडियो पर एक लाख सत्ताईस हज़ार आठ सौ छिहत्तर व्यूज़ हैं इस समय, ठीक है। और इस वीडियो पर बहुत सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर GNM nursing में 2021 में एडमिशन होगा या फिर नहीं होगा, 2022 में एडमिशन होगा या फिर नहीं होगा, GNM course बंद होने वाला है, क्या अपडेट है, ठीक है। तो इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस कमेंट सेक्शन में हमको देखने को मिल रहे थे। सो हमने सोचा इस टॉपिक पर एक वीडियो बनाकर हमने काफ़ी रिसर्च किया, उसके बाद ये वीडियो मैं आप सभी तक शेयर कर रहा हूँ। इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के जितने भी डाउट हैं उनका सोल्यूशन दे सकूँ, ठीक है। तो इस वीडियो को लास्ट तक अगर आप देखते हैं तो डेफिनेटली आपको इस वीडियो से हेल्प मिलेगी, आपको राइट इन्फॉर्मेशन मिल पाएगी और आप डिसाइड कर पाएंगे कि GNM nursing course हमें करना चाहिए, मैं कर सकता हूं, कर पाऊंगा या फिर नहीं, ठीक है। तो इन सभी सवालों के जवाब आपको इस वीडियो में मिलेंगे, ठीक है। तो एकेडमिक सेशन 2021 के बाद एडमिशन होंगे या फिर नहीं, ये सवाल मैक्सिमम स्टूडेंट्स का था। GNM nursing course करने के बाद जॉब मिलेगी या फिर नहीं, यानी कि जो स्टूडेंट GNM nursing कर रहे हैं, ठीक है, फाइनल ईयर में है या फिर सेकेंड ईयर में है, उनको बाद में जॉब मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, ठीक है। इस तरीके के बहुत सारे क्वेश्चंस हमको कमेंट सेक्शन में मिल रहे थे और हमारी जो और वीडियोस थी उनमें भी देखने को मिल रहे थे, ठीक है। तो अगर आप भी जानना चाहते हैं, अगर आपके भी यही प्रश्न है तो इस वीडियो को लास्ट दे देखिए, डेफिनेटली आपको राइट इन्फॉर्मेशन मिलेगी। चलिए बात करते हैं क्या सॉल्यूशन है, आपको बताते हैं, ठीक है। तो अगर आप ये वीडियो देखना चाहते हैं तो इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। हाँ, अब हम बात करते हैं कि क्या अपडेट है। तो स्टूडेंट्स, 26 नवंबर 2020 यानी 26 नवंबर 2020 को इंडियन नर्सिंग काउंसिल की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, ठीक है, जिसका सब्जेक्ट था withdrawal of the single entry level for nursing proposal registration, ठीक है।
और क्या था वो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, स्क्रीनशॉट लेकर के आप डिटेल से पढ़ सकते हैं। तो इसमें क्या कंक्लूजन निकलता है मैं आपको अभी बताता हूँ। देखिए, इंडियन नर्सिंग काउंसिल ने कुछ समय पहले the ministry of health and family welfare को एक लेटर लिखा था, जिसमें क्या कहा था, उस जिसमें स्कूल ऑफ नर्सिंग को, यानी कि जो नर्सिंग स्कूल्स हैं उनको कॉलेज नर्सिंग में अपग्रेड करने की बात कही थी। ठीक है, तो the ministry of health and family welfare की तरफ से 9 अक्टूबर 2020 को रिप्लाई आया, जिसमें क्या लिखा था ये आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। The ministry of health and family welfare vide their letter number, letter number यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, dated 9/10/2020 have inform the council that, ठीक है, it has not been found feasible to upgrade school of nursing to college of nursing at this stage. यानी कि इस स्टेज पर स्कूल ऑफ नर्सिंग को कॉलेज ऑफ नर्सिंग में अपग्रेड करना संभव नहीं है। जिस स्टेज पर हम हैं उस स्टेज पर जो नर्सिंग स्कूल्स हैं उनको कॉलेज नर्सिंग में कन्वर्ट करना, उनको अपग्रेड करना पॉसिबल नहीं है। ये किसकी तरफ से रिप्लाई आया है? The ministry of health and family welfare की तरफ से। ठीक है, किस लेटर में था, लेटर नंबर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो कंक्लूजन क्या निकलता है, निष्कर्ष क्या निकलता है, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, इसका प्रूफ आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। Accordingly, the admission of GNM program will also continue after the academic year 2021. यानी कि उनके अनुसार जो GNM course में एडमिशन है वो एकेडमिक ईयर 2020-21 के बाद भी कंटिन्यू रहेंगे, जारी रहेंगे। यानी कि 2020-21 जो सेशन था उसके बाद भी आप आसानी से एडमिशन ले सकते हैं। अगर आप GNM course करना चाहते हैं तो 2021 में भी ले सकते हैं और उसके बाद में एडमिशन ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, तो ये आप यहाँ पर बिल्कुल क्लियर देख पा रहे हैं। Accordingly the admission of GNM program will also continue after the academic year 2021। ठीक है, पहले बात क्या हो रही थी कि 2020-21 के बाद एडमिशन GNM में नहीं मिलेगा, लेकिन अब ऐसा नहीं है। यहाँ पर क्लियर कर दिया गया है कि 2021 के बाद भी आप आसानी से एडमिशन ले सकते हैं, अपने कोर्स को कंप्लीट कर सकते हैं और नर्सिंग की फील्ड में करियर बना सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर आप सेक्रेटरी के सिग्नेचर देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो लेफ्टिनेंट कर्नल सर्वजीत कौर जो हैं सेक्रेटरी हैं, ठीक है, उनके एक सिग्नेचर आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे और सारी डिटेल आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। ठीक है, तो स्टूडेंट्स इससे क्लियर हो जाता है कि आप GNM nursing course में 2020-21 के बाद भी एडमिशन ले सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं कि वो स्टूडेंट जो फाइनल ईयर में पढ़ रहे हैं या फिर सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं, GNM nursing कर रहे हैं, उनको बाद में जॉब मिलेगी या फिर नहीं होगी, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट इस टॉपिक पर भी चर्चा करने की बात कर रहे थे। तो वो उन स्टूडेंट्स से कहना है कि देखिए भाई, ये जो कोर्स है अब तो कंटिन्यू रहेगा, तो जॉब मिलने में भी आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और वैसे भी आपको नहीं होती क्योंकि आप कोर्स में प्रवेश कर चुके हैं। ठीक है, आप सेकेंड ईयर के हैं या फिर फाइनल ईयर के हैं, तो कोर्स कंप्लीट कर लेंगे, उसके बाद आपको जॉब मिलेगी। और अब तो ये भी क्लियर हो गया कि ये जो कोर्स है बंद नहीं होने वाला है, आगे भी इसमें एडमिशन होते रहेंगे। ठीक है, तो जॉब में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली। अच्छे तरीके से पढ़ाई कीजिए, अच्छे तरीके से कोर्स को कंप्लीट कीजिए, प्रैक्टिकल नॉलेज गेन कीजिए, बिकॉज जब आप इंटर्नशिप करेंगे तो वहाँ पर आपका जो प्रैक्टिकल नॉलेज है और बढ़ेगा। ठीक है, तो इंटर्नशिप अच्छे तरीके से कीजिएगा, अच्छे तरीके से सीखिएगा और अच्छी सर्विस प्रोवाइड करने की कोशिश कीजिए। जब आप अच्छी सर्विस प्रोवाइड करेंगे तो आपको भी एक अच्छा आउटपुट मिलेगा, अच्छी सैलरी मिलेगी। ठीक है, तो फाइनली स्टूडेंट कंक्लूजन ये निकलता है, आप अच्छे तरीके से कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं, कंप्लीट कीजिए और अच्छी सर्विस प्रोवाइड कीजिए, आपको एक अच्छी सैलरी मिलेगी। ठीक है, और GNM course admission आगे भी कंटिन्यू रहेंगे।